Hello friends, welcome to taste in kitchen 24। आज हम बनाएंगे वाइट मटर और फ्रूट्स की चाट। बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी है ये। तो जब भी आपका कुछ हेल्दी खाने का मन करे और साथ में टेस्टी भी हो वो, तो आप इस तरह से चाट बनाकर खाएं, बहुत ही अच्छी लगती है ये। ये चाट बनाने के लिए हम सफ़ेद कलर के मटर ले लेंगे। तो ये सूखे मटर होते हैं, इसको हम सात आठ घंटे के लिए भिगो देंगे पहले, फिर इसका पानी निकाल देंगे, अच्छे से धो देंगे इसको, और धोने के बाद इसको हम बॉईल करने के लिए रख देंगे। करीब पाँच छः सीटी लगा देंगे। जितना आप चने उबालने के लिए लगाते हैं उतनी सीटी लगा दें, उतना ही देर इसको भिगोएं जितना देर हम चने भिगोते हैं। तो ये मटर बॉईल हो गया है। हम हमने एक कप मटर ले लिया है और इसको हमने नमक डाल के उबाला था। उबालते वक्त हमने इसमें नमक डाल दिया था टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इसके लिए हमने फ्रूट्स, प्याज, टमाटर काट लिया है, एप्पल और अनार और Cucumber ले लिया है, प्याज और टमाटर काट लिए हमने। फ्रूट्स आप kiwi ले सकते हैं, Grapes भी ऐड कर सकते हैं आप। हमने इसमें बनाना भी ऐड किया है, तो वो मैंने काट लिया था बाद में। तो ये हम सब फ्रूट्स को ऐड कर देंगे। आपको जो फ्रूट ज़्यादा पसंद है उसे आप ज़्यादा डाल लें। वाइट मटर की जगह पे आप वाइट वाले चना ले सकते हैं, काला चना ले सकते हैं आप, उसको भिगो के उसको उबाल के सेम इसी तरीके से और चने की छोले की चाट बना लें फ्रूट्स के साथ, बहुत ही टेस्टी लगती है ये। तो ये हमने सारे सामान इसमें डाल दिया है, टमाटर, प्याज और हरी मिर्च भी डाल सकते हैं आप इसमें। इसमें हम आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। दो चम्मच हमने इसमें Chaat masala ले लिया है और इसमें आधा चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है। अगर नमक कम लगे आपको तो आप इसमें नमक और ऐड कर सकते हैं। तो Chaat masala और मिर्च वगैरह डालकर हम इसे मिक्स कर देंगे एक बार। और बनाना मैंने नहीं डाला था पहले, वो ज़्यादा मैश हो जाता मिक्स करते हुए, तो बनाना मैंने बाद में ऐड किया है। तो आपको जितना बनाना ऐड करना हो इसमें डाल सकते हैं। मैंने इसमें एक केला डाल दिया है काट के। एक ही एप्पल लिया था मैंने, एक ही अनार को छील लिया था। तो जो चीज़ आपको जितने फ्रूट्स पसंद हो वो डाल सकते हैं आप। इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद हो तो। हरा धनिया धोकर काट लिया है मैंने, आप हरा धनिया भी डाल लें इसमें। हरा धनिया का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा लगता है। और अगर नमक डालना चाह रहे हैं आप तो इसमें kala namak डाल लें थोड़ा। आप इसमें Chaat masala और डाल सकते हैं। टेस्ट कर लें, अगर आपको कोई चीज़ कम लग रही हो, मिर्च या फिर थोड़ा मसाले कम लग रहे हो Chaat masala, तो आप Chaat masala डाल दें। बाकी इसमें और कोई चीज़ नहीं डलती है। आधा चम्मच Jeera powder डाल दें आप, उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। फिर इस इसको है ना हम सर्व कर लेंगे प्लेट में।
और ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है देखने में और खाने में भी उतनी ही बढ़िया है और उतनी ही हेल्दी है। तो जब भी कुछ टेस्टी और चटपट और हेल्दी खाने का मन करे तो आप इस तरह की चाट बनाएं। तो वाइट मटर नहीं हो तो चने ले लें आप, तो चने से इस तरह की चाट बना लें, बहुत ही टेस्टी लगती है ये। और आप इसके ऊपर से दही भी डाल सकते हैं, सौंठ की खट्टी मीठी चटनी डालकर खाएं, वो चाट बनाकर भी बहुत टेस्टी लगेगी। ऊपर से दही डाल दें और उसके ऊपर से थोड़ी खट्टी मीठी चटनी डाल दें और सर्व करें, सबको बहुत पसंद आएगी। बच्चों को लंच बॉक्स में दें, ये उन्हें भी बहुत ही अच्छी लगेगी बच्चों को। तो आप ट्राई करिएगा इस रेसिपी को और कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कैसी लगी मेरी रेसिपी। और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।